हेलो दोस्तों, एक और नई रेसिपी में स्वागत है आप सभी को। आज मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ खजूर गुड़ का rasgulla. ये rasgulla कोलकाता का फेमस rasgulla में से एक है। आज मैं आप सभी को यही बनाकर दिखाऊंगा। और फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखिए, स्किप मत करिए, नहीं तो आपको कुछ समझ में नहीं आएगा। खजूर गुड़ के रसगुल्ले बनाने के लिए हमें चाहिए खजूर का गुड़। तो फ्रेंड्स, मैंने बाज़ार से खजूर का गुड़ लेकर आया हूँ। ये हमारे कलकत्ते के मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाते हैं। और दोस्तों, ये खजूर का गुड़ आपको ठंडी का सीजन में मिलेगा और ये गर्मी में नहीं मिलता है। बंगाली भाषा में इसे खजूर गुड़ या patali gur के नाम से भी लोग जानते हैं और इसे कुछ लोग भी नूतन गुड़ भी बोलते हैं। और आप चाहें तो इसे ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं। क्या आप सभी ने खजूर गुड़ का नाम सुना है? आप हमें कमेंट करके बताना। चलते हैं हम खजूर गुड़ के रसगुल्ले बनाना शुरू करते हैं। हम पहले एक कढ़ाई लेंगे और हम गैस के ऊपर हमें रखना है और हम उसमें एक लीटर दूध डालेंगे। रसगुल्ले बनाने के लिए हमें यहाँ पे काउ मिल्क लेना है, यानी गाय का दूध। और हमें गैस ऑन करना है और हम इसे एक उबाल आने तक हम इसे पकाएंगे। और ये देखिए, दूध में उबाल आ चुका है और हम गैस बंद कर देंगे और हम इसे थोड़ा सा ठंडा करेंगे। हमें यहाँ पे दूध को तुरंत फाड़ना नहीं है। अगर हमने अभी दूध को फाड़ दिया तो हमारे जो छेना यानी जो पनीर बनेंगे और वो रबड़ की तरह बन जाएंगे। दूध को फाड़ने के लिए मैंने यहाँ पे विनेगर लिया है और हम विनेगर को थोड़ा सा निकालेंगे और हम उसमें थोड़ा सा हमें पानी डालना है और उसके बाद हम दूध को फाड़ेंगे। और देखिए, दूध ठंडा हो चुका है और हम इसमें हाथ डालकर चेक कर लेते हैं। देखिए, अभी ये गर्म है, पूरी तरह से ठंडा नहीं है। हमें इसी तरह से चेक कर लेना है। और ये दूध तब भी थोड़ा ज़्यादा गर्म है, हमें पूरी तरह से ठंडा नहीं करना है। विनेगर को हमें थोड़ा-थोड़ा करके डालना है और हम इसे हाथ से इस तरह से चलाते रहेंगे ताकि हमारे दूध अच्छी तरह से फट जाए। हमें एक बार में सारा विनेगर नहीं डालना है, नहीं तो हमारे छेने बड़े-बड़े दाने बन जाएंगे। इससे पहले मैंने जो दूध को फाड़ने वाला वीडियो बनाया था, हमने उसमें छेने का पानी यूज़ किया था और इस वीडियो में मैंने विनेगर यूज़ किया है। और देखिए, दूध फट चुका है तो हम इसे थोड़ा देर के लिए रख देते हैं। हमें इसे अभी छानना नहीं है, हम थोड़ा देर बाद इसे छानेंगे। और देखिए, छेने कितने दाने दाने बने हैं और हम इसे अब छान कर निकाल लेते हैं। पनीर को छान के निकालने के लिए मैंने यहाँ पे एक बड़ा सा गमला लिया है, उसके ऊपर हमने एक कटोरी रखेंगे, फिर हम उसमें एक झुड़ी रखना है, उसके बाद हम उसमें एक कॉटन का कपड़ा रखेंगे। हमें छेने का पानी निकालने के लिए हमें यहाँ पे जालीदार कपड़ा लेना है ताकि हमारे पानी अच्छी तरह से निकले। इसके बाद हमें कपड़े को बांधकर झुड़ी को उलट कर रख देना है और पानी को हमें अच्छी तरह से निकालना है। और हम इसे दो तीन बार उलट पलट कर रख देंगे ताकि पानी हमारे अच्छी तरह से निकल जाए। और बचे हुए पानी को हम हाथ से दबाकर निकाल लेंगे। हमें यहाँ पे पूरा पानी निकालना नहीं है। हमें छेने को थोड़ा सा नरम रखना है। छेने को हम एक प्लेट में निकालेंगे और इसे हम खोलकर आपको दिखाते हैं कि हमारे छेने कैसे बने हैं। और ये देखिए, हमारे छेने कितने अच्छे बने हैं।
पनीर को निकालने के बाद हम इसे हाथ की गद्दी से अच्छी तरह से मालिश करेंगे ताकि इसके जो दाने हैं बड़े-बड़े टूट जाए। हमारा जो छेना है या पनीर, हमें इसे अच्छी तरह से मालिश करना है और हमें इसे एकदम स्मूथ डो बनाना है। और देखिए हमारे छेने का डो बनकर तैयार हो चुका है और ये कितने सॉफ्ट और मुलायम है। अब हम इसे फ्रिज में रख देते हैं ठंडा होने के लिए। और देखिए छेना हमारा ठंडा हो चुका है, तो अब हम इसे रसगुल्ले का बॉल बनाते हैं। अगर आप छेने को फ्रिज में रखेंगे ये सॉफ्ट और मुलायम हो जाएंगे। अब हम इसमें एक चम्मच मैदा डालेंगे। हमारे घर में जो चम्मच होते हैं हम उसे एक चम्मच भर के देंगे इसमें मैदा। और इसके बाद रसगुल्ले को फुलाने के लिए हम इसमें सोडा देना है। हमने यहाँ पे एक एक पिंच करके दो बार सोडा डाला है। मैंने इसमें दो पिंच सोडा यूज़ किया है। सोडा देने के बाद हम इसे इन तीनों को अच्छी तरह से मिलाएंगे। मिलाकर हमें एकदम स्मूथ डो बनाकर तैयार करना है ताकि हमारे रसगुल्ले का बॉल अच्छी तरह से बन जाए। अगर आप चाहें तो इसमें मैदे के जगह कॉर्नफ्लावर यूज कर सकते हैं या अरारोट भी यूज कर सकते हैं। दोनों में से आपके पास जो हो आप वही यहाँ पे दे सकते हैं। एक ही चम्मच हमें डालना है। हाथ की गद्दी से हमें अच्छी तरह से मालिश करना है। और ये देखिए मालिश करके हमने एकदम अच्छी तरह से डो बना लिया है, एकदम सॉफ्ट और मुलायम है। इसके बाद हमें रसगुल्ले का बॉल बनाना है। चलते हैं हम रसगुल्ले का बॉल बनाकर तैयार करते हैं। अब हम इसे लोइयां के आकार में काटेंगे। मैंने यहाँ पे थोड़े बड़े साइज का आज हम बनाएंगे रसगुल्ले, क्योंकि हम खजूर गुड़ के रसगुल्ले बना रहे हैं तो हम यहाँ पे आप थोड़ा सा बड़ा रसगुल्ला आज हम बना के आपको दिखाएंगे। और आप सभी अपने हिसाब से छोटे या बड़े पीस कर सकते हैं, जैसे आपको पसंद हो। मैंने यहाँ पे सारे रसगुल्ले का पीस काट लिया है। यहाँ पे हमारे चौदह रसगुल्ले बनेंगे। रसगुल्ले को हम एक एक करके सारे रसगुल्ले को बॉल बनाएंगे। और हमें रसगुल्ले को गोल करते समय एक बात को ध्यान देना है कि इसमें एक भी क्रैक नहीं रहे। अगर इसमें क्रैक आ जाएंगे तो रसगुल्ले हमारे जब कढ़ाई में छोड़ेंगे चाशनी में रसगुल्ले फट जाएंगे। और फ्रेंड्स यहाँ पे ध्यान से देखिए हमारे एक रसगुल्ले में क्रैक है और मैंने इस तरह से दबाया, देखिए एक इस तरह से फट गए। इसीलिए मैं कहता हूँ कि रसगुल्ले को जब गोल करें एकदम अच्छी तरह से गोल करें। जैसे मैंने यहाँ पे गोल करके आपको दिखाया है, इसमें एक भी क्रैक नहीं है। इसी तरह से हमें एकदम गोल करना है। हमने सारे रसगुल्ले का बॉल बनाकर तैयार कर लिया है। अब हम इसके बाद हमें चाशनी बनाना है। इसका जो इम्पोर्टेंट जिनिस है चाशनी। चाशनी बनाने के लिए हम एक कढ़ाई लेंगे और हमें गैस पे रखना है और उसमें हम दो कप पानी डालेंगे। मैंने यहाँ पे आधा लीटर पानी दिया है और उसी कप से हम दो कप चीनी डालेंगे, यानी दो कप चीनी और दो कप पानी। चीनी डालने के बाद गैस हम ऑन करेंगे और हम इसे पौने की मदद से हमें चीनी को चलाना है ताकि हमारे चीनी अच्छी तरह से घुल जाए। अब हम यहाँ पे डालेंगे खजूर का गुड़। खजूर का गुड़ में तो बहुत ज़्यादा फ्लेवर होता है, इसीलिए हम यहाँ पे थोड़ा सा गुड़ डालेंगे। मैंने यहाँ पे जो गुड़ दे रहा हूँ ये लगभग 200 ग्राम है। दोस्तों ये जो खजूर का गुड़ है ना, ये हमारे यहाँ कोलकाता में बहुत अच्छी अच्छी मिठाइयाँ बनती है, संदेश भी बनते हैं, रसगुल्ले भी बनते हैं और बहुत सारी मिठाइयाँ बनती हैं। गुड़ को हमें चाशनी में छोड़ देना है ताकि हमारे गुड़ अच्छी तरह से घुल जाए। उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा हमें दूध देना है। दूध डालकर हम चाशनी को अच्छी तरह से साफ़ करेंगे, क्योंकि चाशनी में बहुत हमारी मैली रहती है चीनी। दूध देने के बाद गैस हम मीडियम फ्लेम में करेंगे ताकि चाशनी हमारी अच्छी तरह से साफ़ हो जाए। जब हम गैस मीडियम फ्लेम में करेंगे तो चाशनी का जो सारा मैल है ऊपर आ जाएगा और हमें एक पौना लेना है और हम पौने से चाशनी को अच्छी तरह से साफ़ करेंगे। और दोस्तों ये देखिए चाशनी हमारी अच्छी तरह से साफ़ हो चुकी है। तो हम चाशनी को एक बार चेक कर लेते हैं और ये देखिए चाशनी हमारी एक तार की बनी है। अब हम यहाँ पे गैस हाई फ्लेम में करेंगे और हम इसे एक मिनट तक इसे चाशनी को उबालेंगे। आप जब चाशनी को एक मिनट तक उबालेंगे, चाशनी में देखेंगे थोड़ा सा झाग बन जाएगा और चाशनी हमारा थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा। एक मिनट चाशनी को उबालने के बाद रसगुल्ले को बोल को हम एक एक करके कढ़ाई में हमें छोड़ देना है। एक एक करके हमने सारे रसगुल्ले का बोल छोड़ दिया है और हमें यहाँ पे अभी इसे पाँच मिनट तक हाथ नहीं देना है और हमें इसे चाशनी को उबलने देना है। हमें यहाँ पे एक बात को ध्यान देना है कि गैस हमें यहाँ पे हाई फ्लेम में करना है। रसगुल्ले को हम चाशनी के अंदर ही आपको पकाकर दिखाएंगे और हम यहाँ पे रसगुल्ले को ढक कर नहीं पकाएंगे। अब यहाँ पे एक प्रॉब्लम आता है कि अब हम रसगुल्ले को झाग के अंदर कैसे पकाएं। तो झाग बनाने के लिए हमें यहाँ पे थोड़ा सा हम मैदा यूज़ कर रहे हैं। चाशनी में हमने जब थोड़ा सा मैदा डाला तो देखिए किस तरह से झाग बन गए। हमें यहाँ पे कड़छी लिया है और कड़छी से हम रसगुल्ले को ऊपर से हल्का हल्का सा घुमाएंगे और देखिए रसगुल्ले हमारे थोड़ा थोड़ा सा फूल चुके हैं और देखिए किस तरह से पूरे झाग बन चुके हैं। और देखिए झाग के अंदर रसगुल्ले हमारे डूब चुके हैं और हमें इसी तरह से झाग के अंदर रसगुल्ले पकने देना है। पाँच मिनट बाद हम देखते हैं कि रसगुल्ले हमारे फूल कर बड़े हुए हैं कि नहीं। और देखिए दोस्तों अभी हमारे रसगुल्ले पूरी तरह से फूले नहीं हैं। अभी हमारा जो रसगुल्ला है अभी ये एक या दो मिनट तक और जब पकेंगे तो ये रसगुल्ले फूल कर पूरी तरह से बड़े-बड़े हो जाएंगे और हम फिर आपको दिखाएंगे। वीडियो में आपने एक बात को नोटिस किया कि जैसे रसगुल्ले हमारे फूल कर बड़े होने लगे तो चाशनी बाहर आने लगी, तो हम चाशनी को एक कटोरी में निकाल लिया था हमने। और ये देखिए रसगुल्ले हमारे पूरी तरह से फूल कर कितने बड़े हो चुके हैं। चाशनी में रसगुल्ला छोड़े हुए सात या आठ मिनट हुए थे, रसगुल्ले हमारे पूरी तरह से फूल चुके हैं। चाशनी जो हमने कटोरी में निकाला था और बचे हुए चाशनी को हमें रसगुल्ले में दे देना है। रसगुल्ले को हमें पाँच मिनट और पकाना है। अभी तक हमारे रसगुल्ले बारह मिनट पक चुके हैं, तो बारह मिनट बाद देखिए रसगुल्ले हमारे पूरी तरह से हो चुका है। अब हमें इसमें गर्म पानी या ठंडा पानी मिलाना होगा, क्योंकि चाशनी हमारे उबल उबल कर बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो चुकी है, इसीलिए हमें इसमें पानी देना पड़ता है।
और देखिए रसगुल्ले पूरी तरह से पक चुका है, तो इसके जो झाग है वो नीचे बैठने लगे हैं, तो इसका मतलब है रसगुल्ला हमारा हो चुका है। आप सभी ने जब रसगुल्ले घर में बनाएंगे तो आपको ये 10 या 12 मिनट बाद आपको इस तरह से देखने को मिलेगा। हमें इसी कंडीशन में गर्म या ठंडा पानी देना होगा, क्योंकि चाशनी उबल उबल के बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो गई है, तो हमें यहाँ पे चाशनी को पतला करना है। हमें इसमें तब तक पानी मिलाना है कि जब तक रसगुल्ले हमारे चाशनी के अंदर डूब न जाए, पूरी तरह से डुबाना है। हमने यहाँ पे गर्म पानी दिया है, आप भी गर्म पानी ही दे तो अच्छा है। हम रसगुल्ले के चाशनी में पानी धीरे-धीरे करके डालेंगे। पानी डालते समय हमें एक बात को ध्यान देना है कि रसगुल्ले के जो झाग है वो नीचे नहीं बैठने चाहिए और इसमें हमें पानी एकदम धीरे-धीरे करके डालना है। जैसे झाग ऊपर आएंगे फिर पानी देना है, झाग ऊपर आएंगे फिर पानी देना है, ऐसे करके हमें पानी देते रहना है। जिस तरह से मैं पानी डालकर दिखा रहा हूँ आप सभी को, आप उसी तरह से पानी डालेंगे तो आपके रसगुल्ले एकदम परफेक्ट बनेंगे और एक भी चपटे नहीं होंगे। अगर आपने वीडियो को अच्छी तरह से देखेंगे तभी आपको समझ में आएगा, नहीं तो कुछ भी समझ में नहीं आएगा। और देखिए दोस्तों, रसगुल्ले चाशनी में पूरी तरह से डूब चुके हैं। अब हमें गैस बंद कर देना है। और देखिए रसगुल्ले हमारे हो चुके हैं, एक भी हमारे रसगुल्ले चपटे नहीं हैं। और हमें इसे ठंडा करने के लिए छोड़ देना है। बस उसके बाद खाइए और हमें कमेंट करके बताइए कि हमारे रसगुल्ले की रेसिपी आप सभी को कैसी लगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।